अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं करने जा रही हूँ kryolan tv paint stick का रिव्यू। तो इसका मैं आपको बताती चलूँ, ये ब्राइडल के लिए अच्छी है ये क्या, तो जनाब ये अच्छी ही है बेस, लेकिन इसको लगाने का तरीका ये है कि अक्सर लोग कहते हैं कि ये ग्रे हो गई है, ब्लैक हो गई है, तो आपने क्या करना है, हमेशा स्किन टोन के हिसाब से वन टोन आप जो है वो लाइटर लें, वन टोन लाइटर लेना है। और ये जो मेरी मॉडल है इनके ऊपर मैंने वन टोन जो है वो थोड़ा लाइट शेड लिया है और मैं यूज़ कर रही हूँ एफ़ वन। तो एफ़ वन इस पर यूज़ करूँगी। इस तरह से आपने सारी जो है वो लगा लेनी है। अगर आप इसी का प्राइमर यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट है। सेकंड नंबर पे जो इसकी एप्लीकेशन करनी है वो हम लोगों ने करनी है ये वाला pancake. इसको आपने पानी लगा के अच्छे से थोड़ा ज़्यादा पानी लगा लिया करें और ब्रश से मैं इसको लगाती हूँ या स्पंज की मदद से भी आप इसको लगा सकते हैं, लेकिन इसको लगा के आपने थोड़ा ड्राई होने देना है, इसके ऊपर आपने पाउडर लगा लेना है। ये तीन चीज़ों से आपकी बेस्ट बेस बन जाती है। अगर आपकी स्किन क्लियर है तो, अगर आपकी स्किन पे पिगमेंटेशन है तो आप इसकी जो है ऑरेंज शेड में क्रेलॉन की tv paint stick, उससे आपने कंसील करना है अपनी स्किन को, तो ये आपकी बेस्ट bridalbase जो है वो बन जाएगी। अक्सर लोग कहते हैं कि आप स्किन टोन के हिसाब से कौन सी बेस लें, तो स्किन टोन के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो आपने आपका जो स्किन टोन होता है आपने उसके हिसाब से वन टोन आपने हमेशा लाइटर लेना है, तो आपकी बेस जो है या आपकी ये फाउंडेशन जो है वो कभी भी ग्रे नहीं होगी। और इसको आपने आराम से टैप टैप करना है और इसके ऊपर आप एंड में कोई भी फिक्सर यूज़ कर लें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। makeup फिक्सर जो है किसी भी कंपनी का लें वो अच्छा होना चाहिए। और यहाँ पे आपकी जो स्किन पिगमेंटेड है या आपके फ्रैकल्स हैं तो आपने चाइनीज़ वाली जो इसकी ऑरेंज में शेड में मिलती है स्टिक, वो आपने ले लेनी है और उसको यूज़ करना है। फिर आप इसके रिज़ल्ट्स देखिएगा कि कितने अच्छे हैं। तो जिन लोगों को कंप्लेन है कि हमारी जो है बेस ख़राब हो जाती है, तो ऐसा फिर कुछ नहीं होगा। और एंड में आपने इसको फ़िक्स करना है पाउडर के साथ। जब तक हम इसको लूज़ पाउडर लगा के इसको फ़िक्स नहीं करते तो वो हमारी बेस जो है, फाउंडेशन जो है वो फ़िक्स नहीं होती, थोड़ी फटी फटी लगती है। तो फाइनल लुक के लिए ये क्रेलॉन का जो लूज़ पाउडर है वो बहुत ही अच्छा है, बेस्ट है। आप कोई भी बेस लगाएं उसके ऊपर ये वाला लूज़ पाउडर लगा लें तो कमाल हो जाएगा। यहाँ पे मैं शेड आपको मेंशन कर रही हूँ, आपने शेड जो है पाउडर का वो अंडर आई जो है वो थोड़ा सा लाइट कलर लगाना होता है। फुल फेस पे आप शेड जो है वो उसका देख लिया करें, लेकिन जब फेस को कंटोर करते हैं, जब फेस को ब्लश ऑन करते हैं तो उसके हिसाब से ही सारी आपकी जो स्किन का टेक्सचर है या आपकी स्किन का सारा है वो इसी से पता चलता है कि हम लोगों ने किस तरह से कंटोर किया है, तो फिर बेस जो है फिर ही हमारी कंप्लीट होती है, बेस बनती है। तो ये मुकम्मल bridalbase है, बहुत अच्छी बेस है, आपकी ग्रे नहीं होती। स्किन टोन के हिसाब से आप अपनी वन टोन लाइटर यूज़ सेलेक्ट किया करें। तो ये इसकी मेन मेन टिप्स थी जो मैंने देनी थी और इसका रिव्यू करना था आज मैंने। ये मैं यूज़ करती हूँ अक्सर ब्राइड्स पे, लेकिन आप अपनी स्किन टोन देख लिया करें और अपने देख लिया करें कि अगर हीटअप हो रही है आपकी स्किन तो आपने किस तरह से अप्लाई करनी है और उसको थोड़ा प्राइमर लगा के छोड़ दिया करें। फ़र्स्ट एप्लीकेशन की जब हमने tv paint stick की तो उसको लगा के पाँच से दस मिनट का टाइम दिया करें, उसको थोड़ा नॉर्मल होने में, जज़ब होने में। सेकंड जब उसका आप pancake यूज़ करते हैं तो भी उसको आप थोड़ा टाइम दिया करें, इसलिए पाँच पाँच मिनट का टाइम दे दिया करें। उसके बाद आप फिर फाइनल जो है makeup फिक्सर किया करें। लेकिन makeup फिक्सर जो है आप makeup एंड कंप्लीट होने पे ही किया करें, तो आइज़ के अलावा बाकी फेस पे। तो ये आज की हमारी जो है वो फाइनल बेस है, आप चेक कर लें। इतनी इसमें आप कोई लूज़ पाउडर जब यूज़ करें तो आप उसमें एक चुटकी जो है थोड़ा सा आप अपने फेस के हिसाब से लूज़ शाइनर कोई भी ऐड कर लिया करें, या आपका जो फेस शाइनर है तो वो थोड़ा सा उसमें यूज़ करके किया करें, आपकी सारी बेस जो है वो फ्लॉलेस बनेगी, बहुत खूबसूरत बनेगी। तो ये हमारी जी आज की फाउंडेशन था जिसका मैंने आपसे रिव्यू करना था। आप क्लोज़अप भी देख लेंगे, ये बहुत स्मूथ लगती है, इतनी अच्छी इसकी कवरेज है और बिल्कुल स्मूथ, और इसकी ब्लेंडिंग बड़ी अच्छी होती है इसकी जो tv paint stick है। और इसको मैंने, ये मेरे पास सारा दिन जो है मेरी मॉडल मेरे पास ही रही थी। फिर इसका एंड में मैंने एक छोटी सी वीडियो बनाई थी आप लोगों के लिए कि देख ले एंड में हमारी जो बेस है वो किस तरह रही है, ग्रे नहीं हुई, बिल्कुल कुछ भी नहीं हुआ, बहुत प्यारी स्मूथ, बल्कि जितनी देर रहती है उतनी ज़्यादा ये अच्छी होती जाती है। तो ये थी जी आज की मेरी वीडियो, कैसी लगी है लाजमी बताना है, कमेंट करना है, लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।